Hello everyone, welcome to wifistudy which a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं 50 PYQs जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे railway group D एग्जाम के लिए। तो ये एक मॉक टेस्ट रहेगा, आप पूरा एंड तक देखिएगा, 50 में से आप कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पाते हैं, अपना स्कोर भी बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों को ग्रुप में शेयर भी जरूर करिएगा। और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो Saurabh Malik ऑफिशियल नाम से टेलीग्राम है, इसको ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे आप लोगों को हर एक वीडियो का पीडीएफ और अनअकैडमी के Special Classes के लिंक मिल जाते हैं। अनअकैडमी के Special Classes दिन में 2:30 बजे और रात में 11 बजे होती है दोस्तों। दोनों क्लासेस के टाइमिंग नोट कर लीजिएगा। प्लस Subscription के जितने भी बेनिफिट है, जैसे कि live classes, structured course, weekly test, unlimited access और भी सारे बेनिफिट आपको तब मिलते हैं जब भी आप किसी भी कैटेगरी में प्लस Subscription ज्वाइन करते हैं। तो आप कोड यूज करेगा STUDY10, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट में मिल जाएगा। और दोस्तों अभी जो आपका जुलाई ऑफर चल रहा था, हाँ, फो-, अ, 2 मंथ और 4 मंथ का एक्स्ट्रा Subscription वाला, ये अभी कंटिन्यू है क्योंकि एसएससी का जो नोटिफिकेशन आया उसके बाद इसकी डेट बढ़ा दी है। अगर आप आज भी ज्वाइन करते हैं तो ये ऑफर आज भी आप लोगों को मिल जाएगा। TEST-A-THON में एनरोल नहीं किया तो कर लीजिएगा क्योंकि इसमें बहुत सारी फ्री क्विजेज और मॉक टेस्ट आपको मिलने वाले हैं और इसमें डायरेक्टली आप इस बारकोड को स्कैन करके भी एनरोल कर सकते हैं। Safalta batch, selection batch for, uh, SSC MTS, salute batch for Delhi police consta-, uh, head constable, ये सभी स्टार्ट हो चुके हैं, आप इनमें एनरोल कर सकते हैं। कोड, अ, प्लस और आइकॉनिक दोनों के लिए STUDY10 ही अप्लाई करना है। आइकॉनिक के फीचर है priority in doubt solving, priority in live classes, बाकी आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे जितने भी टेस्ट सीरीज है फ्री ऑफ कॉस्ट है, ये भी आप लोग लगा सकते हैं एसएससी कैटेगरी में। लाइव क्लास के दौरान रेज हैंड करके आप अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। आफ्टर लाइव क्लास भी आप अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा।
दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, फाइकोलॉजी वनस्पति विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हम खालिस्तान के बारे में अध्ययन करते हैं। देखिए दोस्तों, कोशिश करिएगा कि मैं आपको हर एक क्वेश्चन के लिए जो, अ, टाइम दूंगा उसमें आप कमेंट बॉक्स में आंसर बताएं। जैसे इस क्वेश्चन का राइट आंसर सेवाल है, यानी कि ऑप्शन ए है, तो बस आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है 1 का ऑप्शन ए राइट है। ठीक है, ऐसा आप करोगे तो ज़्यादा अच्छी प्रैक्टिस होगी और याद भी रहेगा। दूसरा क्वेश्चन है, निम्न गैसों में से किसके रिसाव के कारण भोपाल गैस त्रासदी हुई? तो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? बिल्कुल सही आंसर है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा मिथाइल कार्बामेलिन, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है। अच्छा, इसका मैं आपको ना, अ, मिथाइल कार्बामेलिन का, अ, ये बता देता हूँ फॉर्मूला। तो C two H three N O, ये कई बार एग्जाम में इस प्रकार भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो ये भी आपको याद रखना है। इसमें से एक तेज गंध आती है, ठीक है ना, और ये आपको याद रखना है बस। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, रेडियोधर्मी विघटन के सिद्धांत को किसने प्रस्तुत किया?
दोस्तों ये किया था रदरफोर्ड और सोडी ने, यानी कि राइट आंसर इसका ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, न्यूटन के प्रथम नियम को खालिस्तान के रूप में भी जाना जाता है। बिल्कुल दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है, लॉ ऑफ इनर्शिया के नाम से भी जाना जाता है। जड़त्व का नियम न्यूटन के प्रथम नियम को कहा जाता है। अच्छा ये क्वेश्चन देखिए अभी जो ग्रुप डी का एग्जाम चल रहा है उसके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे और बाकी एग्जाम के लिए भी, क्योंकि इसलिए मैंने बोला क्योंकि कई स्टूडेंट बोल रहे थे सर जीडी के लिए भी कुछ क्वेश्चंस करा दीजिए, ठीक है ना। निम्नलिखित में से कौन विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक है? इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा दोस्तों, बिल्कुल देखिए मैं ना आपको कई बार ऑप्शन में सिल्वर वैसे सबसे अच्छा इन चारों में है ना, तो राइट आंसर ये हो जाएगा ऑप्शन, ये पहले नंबर पर। बट अगर सिल्वर ना हो और ये तीन ऑप्शन दिए हो या इसके साथ में कोई और ऑप्शन ऐड कर दिया गया हो तो कॉपर दूसरे नंबर पर आ जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद तीसरा एल्युमिनियम आएगा और लोहा जो है वो चौथे नंबर पर आएगा। ये आपको इस तरीके से याद रखना है क्योंकि कई बार ऑप्शंस भी घुमा फिरा के एग्जाम में दिए जाते हैं, उस हिसाब से आप आंसर लगा सकते हैं। दोस्तों अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किसके द्वारा स्थापित किया गया? बिल्कुल Nobel prize for economics was instituted by Sweden का केंद्र बैंक, ठीक है ना, स्वीडन सेंट्रल बैंक द्वारा किया गया। आ, दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करूँ 1968 में, ठीक है, 1968 में ये किया गया था। स्वीडन के केंद्र बैंक ने नोबेल पुरस्कार के संस्थापक एल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार की स्थापना की थी। ये जरूर याद रखिएगा, 1968 काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक पश्चिमी बहने वाली नदी है? पश्चिम में बहने वाली नदी यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो इनमें अगर मैं बात करूँ दोस्तों, बिल्कुल साबरमती राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, वेरी गुड। क्वेश्चन आता है, राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव खालिस्तान में आयोजित किया गया। तो national tribal dance festival held in, तो गाइज रायपुर राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए।
दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा देश मार्च दो हज़ार, ये तो ऐसे पुराना क्वेश्चन हो गया बट फिर भी मैं बता दूं कि 2020 में छत्तीसवीं अंतर्राष्ट्रीय भूवैज्ञानिक कांग्रेस की मेजबानी किसने की थी? तो ये दोस्तों इंडिया ने की थी। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। क्वेश्चन आता है दोस्तों, केंद्र और राज्यों के बीच विवाद को तय करने के लिए भारत के सर्वोच्च न्यायालय की शक्ति किसके अंतर्गत आती है? तो यहाँ पे जो सही उत्तर होगा that is option A, original jurisdiction, मूल न्यायाधिकार, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, न्यायाधिकार। चलिए जी अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट है, यदि सरकारी व्यय चालू खाते पर सरकार की राजस्व से अधिक हो तो क्या स्थिति होगी? तो दोस्तों इसको कहेंगे, ऑब्वियसली बात है, घाटा बजट, डेफिसिट बजटिंग इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन आता है मानव रक्त के कितने घटक है? How many components of human blood, what is the right answer guys? देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है, चार। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। तो मानव रक्त के चार घटक है, जिसमें प्लाज्मा आ जाएगा, लाल रक्त कणिकाएं और वाइट ब्लड सेल्स, और एक आपका आ जाएगा प्लेटलेट्स। ये चार हो जाएंगे दोस्तों, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन आता है आपका, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने कोविड नाइन्टीन का मुकाबला करने के लिए ऑपरेशन शील्ड शुरू किया? तो दोस्तों ये किया था, हाँ, दिल्ली ने, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पानी के अंदर की वस्तु को पता लगाने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? पानी के अंदर की वस्तु को का पता लगाने के लिए सोनार का यूज किया जाता है, यानी कि C is the right answer. Next question है, निम्नलिखित में से कौन ओम के नियम को सही ढंग से स्पष्ट करता है? देखिए तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा दैट इज ऑप्शन सी, ठीक है, कंडक्टर यानी कि सुचालक।
नेक्स्ट है, अभिनव लोहान किस खेल से संबंधित है? Abhinav Lohan related to which sports? तो मेरे प्यारे दोस्तों ये रिलेटेड है गोल्फ से, यानी कि यहां पर राइट आंसर होगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सोफी विल्म्स किस देश की पहली महिला पीएम बन गई है? तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बेल्जियम। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, निम्नलिखित शास्त्रीय नृत्यों और अपने मूल स्थानों में से कौन सा गलत तरीके से मिलान किया गया है? तो गाइज इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा बिल्कुल सही है कुचिपुड़ी, यानी कि राइट आंसर इज डी। ठीक है, ये केरल से नहीं है दोस्तों, ये आंध्र प्रदेश से है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सी झील को इको सेंसिटिव जोन घोषित किया जाना है? <clears throat> तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा वुल्लर झील को। ठीक है, यानी कि right answer is option A. चलिए अगला क्वेश्चन आता है, देखिए सुरंगा बावड़ी खबरों में है क्योंकि यह विश्व स्मारक देश आ, की सूची में दर्ज किया गया है। यह स्मारक खालिस्तान में स्थित है दोस्तों, ये आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा कर्नाटक में है, यानी कि B is the right answer. दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सामान्य आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? सामान्य आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी खाली स्थान है, यानी कि 25 सेंटीमीटर। तो right answer is option C, यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 16 नवंबर को राष्ट्रीय प्रेस दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन निम्नलिखित में से किस एजेंसी की स्थापना की गई थी? तो 16 नवंबर को राष्ट्रीय प्रेस दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन निम्नलिखित में से किस एजेंसी की स्थापना की गई थी? राइट आंसर हो जाएगा प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की, यानी कि right answer is option A. ठीक है, <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन है, संविधान का कौन सा भाग केंद्र और राज्यों के बीच वित्तीय संबंधों का वर्णन करता है?
संविधान का कौन सा भाग केंद्र और राज्यों के बीच वित्तीय संबंधों का वर्णन करता है? ये काफी इंपॉर्टेंट है। तो ये दोस्तों भाग ट्वेल्व करता है, यानी कि यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आ, बिल्कुल डी। और पार्ट जो नाइन है दोस्तों वो किसके लिए है? ये एक इम्पोर्टेंट है, ठीक है, पंचायत के लिए। तो यह भी आपको याद रखना है, पंचायत के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन आता है आपका, भारत के बैंक बैंक नोट पर किस भाषाओं के में रुपए शब्द नहीं लिखा गया है? जो नोट होता है दोस्तों हमारा देश में जो करेंसी चलती है उस पर किस भाषा में, इन चारों में से एक भाषा ऐसी है जिसमें जिसके में शब्दों में नहीं लिखा गया है, रुपए को उस भाषा में नहीं लिखा गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मणिपुरी, यानी कि right answer is option A. ठीक है, देखिए हिंदी और इंग्लिश भाषा के अलावा नोट पर दूसरे कुल पंद्रह भाषाओं का इस्तेमाल होता है। और इसके अलावा नोट पर कश्मीरी कश्मीरी भी है, मलयालम भी है, मराठी भी है, है ना, उड़िया भी है, नेपाली, पंजाबी, संस्कृत, तेलुगु, उर्दू, तमिल, कन्नड़, असमी और आपकी मराठी, गुजराती, बंगाली, ये सभी भाषाएं लिखी जाती है। मतलब नोट के पीछे आपने देखा होगा पंद्रह भाषाओं में लिखा होता है। कई बार एग्जाम में यही छोटा सा क्वेश्चन पूछा जाता है कि कितनी नोट पर पीछे जो आ, लिखी होती है भाषा वो कितनी लिखी होती है, वो पंद्रह होती है दोस्तों, ये भी याद रखना है। क्वेश्चन आता है अमीबा किस जगत से संबंधित है? तो दोस्तों ये इसका राइट आंसर होगा प्रोटिस्टा, यानी कि right answer is option B. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालिस्तान की खोज सत्रह सौ बहत्तर में स्कॉटिश चिकित्सक डेनियल रदरफोर्ड ने की थी। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन की। किसकी दोस्तों? नाइट्रोजन की। देखिए तत्व हाइड्रोजन को एक अधातु के रूप में वर्गीकृत किया गया है और यह अत्यधिक दबाव में धातु बन सकता है। और इसकी अगर मैं बात करूं, इसकी खोज दोस्तों 1766 में हेनरी क्विडन ने की थी। मैं हाइड्रोजन के बारे में बात बता रहा हूँ, सबसे पहले ये ध्यान रखिएगा, है ना। और ये आपको पता चली चुका है नाइट्रोजन की 1772 में हुई थी, क्योंकि कई बार हाइड्रोजन के बारे में भी पूछे जाते हैं। और हीलियम की खोज की गई थी फ्रांसीसी एक खगोल शास्त्री थे जिनका नाम था पीरे जे जेनसेन, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, विद्युत और चुंबकत्व के बीच की कड़ी की खोज किसने की थी?
तो राइट आंसर दोस्तों माइकल फेराडे हो जाएगा, यानी कि C is the right answer, Michael Faraday. Question आता है, राष्ट्रपति बिल को मंजूरी देने से रोक सकती है, यह शक्ति किस अनुच्छेद के तहत आ, लिखी गई है? तो राष्ट्रपति बिल को मंजूरी देने से रोक सकता है दोस्तों, यह शक्ति जो राष्ट्रपति को मिली है किस अनुच्छेद के तहत दी गई है, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। और इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा 111 के तहत। और देखिए राष्ट्रपति जो, जो है ना दोस्तों, वो किसी को मतलब फांसी की सजा से भी बचा सकता है, और वो जो राइट दिया गया राष्ट्रपति को वो आर्टिकल 72 ने दिया है। ठीक है, यह भी आपको याद रखना है भाई। चलिए जी, अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, <clears throat> सॉरी नेक्स्ट है, कृषि के संदर्भ में बरानी शब्द खालिस्तान खालिस्तान को संदर्भित करता है, जल्दी बताइए। तो ये करता है, बिल्कुल सही है, बरसाती खेती के लिए, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी नदी ओलिव रिडले कछुओं के लिए घोंसले के मैदान के रूप में कार्य करती है? तो राइट आंसर इज देवी नदी, यानी कि ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, केगा परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस नदी के किनारे स्थित है? ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा काली नदी, यानी कि D is the right answer. Kaiga generating station Karnataka के उत्तर कन्नड़ जिले में काली नदी के पास दोस्तों केगा में स्थित एक परमाणु ऊर्जा उत्पादन स्टेशन है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है कि खालिस्तान के दौरान एक अर्थव्यवस्था में चयनित वस्तुओं और सेवाओं की बास्केट का औसत मूल्य स्तर समय के साथ बढ़ता है। तो ये बढ़ता है दोस्तों इन्फ्लेशन में, मुद्रास्फीति में, यानी कि right answer is option B. दोस्तों नासा का मुख्यालय कहाँ पर है? तो नासा का जो मुख्यालय है बिल्कुल, नासा का मुख्यालय दोस्तों वॉशिंगटन डीसी में है, यानी कि right answer is option A. ठीक है, वॉशिंगटन डीसी दोस्तों हेडक्वार्टर है और वॉशिंगटन डीसी जो है वो यूएसए की कैपिटल भी है। अगर मैं नासा की बात करूं, स्थापना कब हुई थी दोस्तों, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। 1958 में नासा की स्थापना हुई थी। ठीक है, ट्वेंटी नाइन जुलाई को, 29 जुलाई 1958 में, याद रखिएगा। दोस्तों राज्य के राज्यपाल की शपथ या प्रतिज्ञा किस अनुच्छेद में दी गई है? राज्यपाल के सॉरी राज्य के राज्यपाल की शपथ या प्रतिज्ञा किसके अनुच्छेद किस अनुच्छेद में दी गई है? तो राइट आंसर 159 हो जाएगा, article 159 is the right answer. किस देश ने कोविड नाइन्टीन के इलाज के रूप में बेयर जूस की उपयोग की सिफारिश दी आ, या की है? तो ये दी है दोस्तों चाइना ने, यानी कि right answer is D. Next है, लोकसभा अध्यक्ष को उसके पद से खालिस्तान द्वारा निष्कासित किया जा सकता है। आंसर बताइए। तो गाइज ये एक अच्छा क्वेश्चन है और ज़्यादातर स्टूडेंट यहाँ पे राष्ट्रपति आंसर लगा देते हैं, जैसे कि मेरे को अभी लग रहा है, अभी भी आप ऐसा ही कर रहे होंगे। तो राष्ट्रपति राइट आंसर नहीं होगा, प्रधानमंत्री भी दोस्तों नहीं होता है। और देखिए a resolution passed by both house of parliament, ये भी राइट आंसर नहीं होगा क्योंकि बोथ हाउस का इसमें कोई काम ही नहीं है। तो फिर कैसे होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। Speaker can be removed by Lok Sabha by a resolution passed by special majority two third of the votes, यानी कि एक स्पेशल मेजोरिटी के साथ में टू थर्ड से एक वोट के साथ में एक रिजोल्यूशन पास करके दोस्तों लोकसभा के स्पीकर को हटाया जा सकता है। एक केस हो गया ये, जो कि आर्टिकल 94 एंड 96 ये राइट देता है। एक और तरीके से दोस्तों हटाया जा सकता है, speaker is also removing disqualification for being Lok Sabha member, यानी कि अगर लोकसभा स्पीकर को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है लोकसभा मेंबर बनने से, जो कि सेक्शन 7 और 8 में आता है एक्ट 1951 में, ठीक है, एक्ट 1951 में, तो इसके द्वारा भी दोस्तों लोकसभा स्पीकर को हटाया जा सकता है। तो इन तीनों में से तो कोई राइट आंसर नहीं होगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन आता है एनजीटी का अर्थ क्या है दोस्तों? तो एनजीटी का अर्थ है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा आपका सी राइट आंसर। और देखिए नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल जो है ये एक बॉडी है दोस्तों जो कि जिसकी स्थापना हुई थी 2010 में। कब हुई थी? 2010 में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट के तहत, है ना, ये आपको याद रखना है।
बिल्कुल, देखिए इसका जो वो है ना उद्देश्य दोस्तों, पर्यावरणीय मामलों से निपटने हेतु एक निकाय की स्थापना करने वाला भारत ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड के बाद दुनिया का तीसरा देश है, ये आप जरूर याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। भारत तीसरा देश है इस चीज की स्थापना करने वाला, पहला ऑस्ट्रेलिया, दूसरा न्यूजीलैंड और अब भारत तीसरा। चलिए, दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी ने निम्नलिखित में से किस पत्र को संपादित किया था? तो गांधी जी ने संपादित किया था इंडिया, इंडियन ओपिनियन, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। ऑलराइट, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में साक्षरता दर सबसे कम है? तो जरा बताइएगा इसका राइट आंसर भाई। साक्षरता दर सबसे कम है दोस्तों बिहार में, ठीक है। ये 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूं और इन चारों ऑप्शन के हिसाब से बता रहा हूं। तो 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार राज्य में भारत में सबसे कम साक्षरता दर है, कितनी है ये भी याद रखिएगा, 63.82%। और भारत का साक्षरता दर जो दोस्तों वैसे पूरे भारत का बात की जाए तो वो 74.04% है, ठीक है। और सबसे अधिक किस राज्य का है दोस्तों? तो सबसे अधिक है केरल का। केरल का कितना है? 93.91% है 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग। तो बिहार सबसे कम साक्षरता दर वाला राज्य है और केरल सबसे अधिक वाला। दोनों ही क्वेश्चन याद रखिएगा, इजी है, आ जाए तो आपको बस फ्री के मार्क्स मिल जाएंगे। भारत में किस तारीख को सबसे छोटा दिन रहने की संभावना है? तो देखिए 21 दिसंबर को जो है वो सबसे छोटा दिन माना जाता है, तो यही आपको याद रखना है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष और हिम में मिश्रण के रूप में होने वाली वर्षा कहलाती है। जब हम बोलते हैं ओले पड़ गए भाई, ठीक है ना, तो सीधी सी बात है, जब ओले भी पड़ते हैं और वर्षा भी होते हैं उसे ओले के साथ वर्षा बोल देते हैं। तो ये आपको याद है, स्नो नहीं बोलते हैं भाई, कई सारे स्टूडेंट जो है वो स्नो भी लगा देते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, फ्यूज तार खालिस्तान के मिश्र मिश्र धातु से बना होता है। फ्यूज तार दोस्तों एक ऐसा तार होता है जब हम हम पूरे घर की कनेक्ट मतलब लाइट की जो कनेक्टिविटी है वो हम एक जगह पे, ऐसी जगह पे मतलब एक फ्यूज तार लगा के छोड़ देते हैं। जब कभी घर पे कोई भी ऐसी चीज़ का प्रेशर पड़ता है या लोड पड़ता है तो हमारा सबसे पहले फ्यूज़ फट जाता है, मतलब वो कनेक्टिविटी वहाँ से लाइट की टूट जाती है। तो जो फ्यूज़ तार होता है वो किसका बना होता है? वो टीन और लेड का बना होता है, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन आता है, अवयवीय स्थिति के तहत जैविक सामग्री का जीवाणु अपघटन है।
तो दोस्तों इसका हो जाएगा फर्मिनेशन, यानी कि राइट आंसर इज ऑप्शन है। किस देश ने निजी स्कूलों में विदेशी पाठ्यक्रम और विदेशी स्वामित्व पर रोक लगा दी है? तो राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा, चाइना। ठीक है, China is the right answer. UDP is a, तो दोस्तों यूडीपी क्या है? कनेक्शनलेस प्रोटोकॉल है। क्या है दोस्तों? कनेक्शनलेस प्रोटोकॉल, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन आता है, किस राज्य केंद्रशासित प्रदेश ने 48 ऑक्सीजन उत्पादन संयंत्र स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो ये दोस्तों निर्णय लिया गया है तेलंगाना द्वारा, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। तेलंगाना के मुख्यमंत्री चंद्रशेखर राव ने दोस्तों 17 मई 2021 को चिकित्सा और स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के को राज्य भर में सरकारी अस्पतालों में 48 ऑक्सीजन उत्पादन संयंत्र स्थापित करने का निर्देश दिया और उनसे दोस्तों कोविड रोगियों के लिए काफ़ी मतलब इससे फ़ायदा भी हुआ। ठीक है ना। चले नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पश्चिमी तट के उत्तरी भाग को के रूप में जाना जाता है। तो इसे जाना जाता है दोस्तों कोंकण तट, यानी कि ए राइट आंसर होगा। ठीक है जी। चले क्वेश्चन आता है आपका, पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक तीन प्राथमिक पोषक तत्व कौन से हैं? तो ये तीन पोषक तत्व है दोस्तों, पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक तीन प्राथमिक पोषक तत्व है नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, यानी कि ए राइट आंसर होगा। क्वेश्चन है, भारत में कौन सा अभ्यारण्य गेंडे के लिए प्रसिद्ध है और यह किस राज्य में स्थित है? दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा काजीरंगा असम, यानी कि आपका बी राइट आंसर होगा। भारत में काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान अपने गेंडे के लिए प्रसिद्ध है और यह असम के गोलका घाट और नौगांव जिले में स्थित है। इस अभ्यारण्य में दोस्तों दुनिया के गेंडे का आबादी टू थर्ड हिस्सा है और यह यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में है। ठीक है, टू थर्ड आबादी है इसमें गेंडों की, तो ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों डेविस कप खालिस्तान खेल से संबंधित है। तो देखिए डेविस कप जो है बिल्कुल सही लॉन टेनिस से संबंधित है, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए जी अगला क्वेश्चन आता है, वर्ष 2020 के लिए मिस यूनिवर्स का ताज किसे चुना गया है?
तो एड्रिया मेजा इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा। मैक्सिको की है ये एड्रिया मेजा, जिनको 16 मई 2021 को सिक्सटी नाइनवें संस्करण में मिस यूनिवर्स 2020 का ताज पहनाया गया। और इनकी जो उम्र है दोस्तों वो 26 साल की है ये, और ये इतना ही आपको याद रखना है, ठीक है ना। चले, ग्रीन बैंकिंग का अर्थ क्या है? ग्रीन बैंकिंग मीन्स, तो इसका मतलब है banks financing agriculture, green banking का ये मतलब है। नेक्स्ट है, स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल दोस्तों सी राजगोपालाचारी थे, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ताजा अंडा जब आ, खारे पानी में रखा जा, जाता है तो दोस्तों क्या होता है? तो देखिए, एक ताज़ा अंडा जब खारे पानी में हम रखेंगे तो फ्लोट होने लग जाएगा, यानी कि उसमें तैरने लग जाएगा, ठीक है। देखिए, ताज़ा अंडा जो होता है वो खारे पानी में क्यों तैरता है? क्योंकि खारे पानी का जो घनत्व होता है वो अंडे के घनत्व से अधिक होता है। ये इतना तो आप समझते ही होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीटी बैंगन के रूप में जाना जाने वाला बैंगन का अनुवांशिक रूप से इंजीनियर रूप विकसित किया गया है, इसका उद्देश्य क्या है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इसे कीट प्रतिरोधी बनाने के लिए, टू मेक it pesticide, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन आता है दोस्तों, वैश्विक खाद्यान्न उत्पादन में अधिकतम योगदान देने वाली तीन फसलें हैं। वैश्विक खाद्यान्न उत्पादन में, ठीक है ना, maximum global food grain product production are, तो इसमें दोस्तों वीट आ जाएगा, राइस और मेज, यानी कि राइट आंसर इज गेहूं, ठीक है, गेहूं, चावल और मक्का, ऑप्शन डी हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक तृतीय गतिविधि है? तो तृतीय गतिविधि इनमें से देखिए ट्रेडिंग, व्यापार, ये तृतीय गतिविधि है। नेक्स्ट है, 1866 में दादा भाई नेहरूजी द्वारा स्थापित किया गया ईस्ट इंडिया एसोसिएशन निम्न में से कौन सा शहर है? दोस्तों लंदन हो जाएगा राइट आंसर, याद रखिएगा London is the right answer. East India Association की स्थापना दादा भाई नेहरूजी ने 1866 में लंदन में भारतीय और सेवानिवृत्ति ब्रिटिश अधिकारियों के सहयोग से की थी। दोस्तों क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव होने की सबसे कम संभावना है?
तो राइट आंसर दोस्तों क्या होगा? Decrease rate of photosynthesis in vegetation, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, वनस्पति में प्रकाश संश्लेषण की घटती हुई दर। भारत के किस राज्य में जंक फूड फैट टैक्स लागू किया गया है? जंक फूड पर फैट टैक्स लागू किया गया है। तो देखिए जंक फूड पर फैट टैक्स लगाने वाला राज्य आपका कौन सा है? ये है केरल, यानी कि right answer is B. Question है, भारत में गांधी जी का पहला सत्याग्रह किस स्थान पर हुआ था? तो भारत में गांधी जी का पहला सत्याग्रह दोस्तों चंपारण में हुआ था, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, राष्ट्रीय राजमार्ग के विकास के लिए स्वर्णमय चतुर्भुज परियोजना किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो ये की गई थी अटल बिहारी वाजपेयी जी द्वारा, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्रोत का भारत में बिजली उत्पादन में सबसे बड़ा हिस्सा है? तो दोस्तों ये है थर्मल पावर, तापीय ऊर्जा, यानी कि राइट आंसर इज बी. ठीक है भाई, तो देखिए यार आप लोग ना सेशन को लाइक जरूर कर दिया करें, जो स्टूडेंट लाइक नहीं करते हैं प्लीज़, काफ़ी मेहनत लगती है तो आप सपोर्ट किया करें। ठीक है, चलिए।
और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि अनअकैडमी पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video. मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं। ठीक है, नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा। ठीक है, बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत। ठीक है, और देखिए अनअकैडमी पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.